हल षष्ठी या हल छठ व्रत कथा। Hello everyone, welcome back to my channel Kunj official, our your channel. कैसे हो आप लोग? I hope so आप लोग बहुत अच्छे होंगे। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe कर लीजिए, नीचे बेल आइकन उसे प्रेस जरूर कर लीजिए ताकि मैं जो भी नया वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास है। आज के वीडियो में बताने वाली हूँ, जी हाँ, हल षष्ठी या हल छठ व्रत कथा। प्राचीन काल में एक ग्वालिन थी, उसका प्रसव काल अत्यंत निकट था। एक ओर वे प्रसव से व्याकुल थी तो दूसरी ओर उसका मन गौर रस दूध दही बेचने में लगा हुआ था। उसने सोचा कि यदि प्रसव हो गया तो गौर रस यूं ही पड़ा रह जाएगा। ये सोचकर उसने दही के घड़े सिर पर रखे और बेचने के लिए चल दी। किंतु एक कुछ दूर पहुंचने पर उसे असहनीय प्रसव पीड़ा हुई। वे एक झरबेरी की ओट में चली गई और वहां एक बच्चे को जन्म दिया। वे बच्चे को वहीं छोड़कर पास के गांव में दूध दही बेचने चली गई। संयोग से उस दिन हल षष्ठी थी। गाय भैंस के मिश्रित दूध को केवल भैंस का दूध बताकर उसने सीधे साधे गांव वालों में बेच दिया। उधर जिस झरबेरी के नीचे उसने बच्चा छोड़ा था उसके समीप ही खेत में एक किसान हल जोत रहा था। अचानक उसके बैल भड़क उठे और हल का फल शरीर में घुसने से बालक मर गया। इस घटना से किसान बहुत दुखी हुआ, फिर भी उसने हिम्मत और धैर्य से काम लिया। उसने झरबेरी के कांटों से ही बच्चे के चिरे हुए पेट में कांटे लगाए और उसे वहीं छोड़ कर चला गया। कुछ देर बाद ग्वालिन दूध बेचकर वहां आ पहुंची। बच्चे की ऐसी दशा देखकर उसे समझते देर नहीं लगी, ये सब उसके पाप की सजा है। वे सोचने लगी कि यदि मैंने झूठ बोलकर गाय का दूध न बेचा होता, गांव की स्त्रियों का धर्म भ्रष्ट नहीं किया होता तो मेरे बच्चे की ये दशा नहीं होती। अतः मुझे लौटकर सब बातें गांव वालों को बताकर प्रायश्चित करना चाहिए। ऐसा निश्चय कर वे उस गांव में पहुंची जहां उसने दूध दही बेचा था। वे गली गली घूमकर अपनी करतूत और उसके फलस्वरूप मिले दंड का बखान करने लगी। तब स्त्रियों ने स्वधर्म रक्षार्थ और उस पर रहम खाकर उसे क्षमा कर दिया और आशीर्वाद दिया। बहुत सी स्त्री द्वारा आशीर्वाद लेकर जब वे पुनः झरबेरी के नीचे पहुंचती तो वे ये देखकर आश्चर्यचकित रह गई कि वहाँ उसका पुत्र जीवित अवस्था में पड़ा है। तभी उसने स्वार्थ के लिए झूठ बोलने को ब्रह्म हत्या के समान समझा और कभी झूठ न बोलने का प्रण लिया। कैसा लगा आप सभी को हल षष्ठी हल छठ व्रत कथा? प्लीज़ कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलना। Thanks for watching. मेरे वीडियो को एंड तक देखने के लिए दिल से धन्यवाद।